श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव। कैसे हैं दोस्तों? आशा करती हूँ आप लोग बिल्कुल सही स्वस्थ होंगे। तो आज आपका कन्या राशि का भाग्य कैसा होगा 31 जनवरी और फर्स्ट फरवरी का? तो कन्या राशि के जातक आज ऊर्जा से और उत्साह से भरे रहेंगे। प्रोफेशनल लाइफ में तरक्की के नए अवसर मिलेंगे। कड़ी मेहनत और लगन के साथ किए गए कार्यों से जीवन की सभी चुनौतियाँ दूर होंगी। सकारात्मक परिणाम मिलेगा। बिजनेस में बड़ी योजनाएँ अच्छी रहेंगी। इसके लिए आप किसी खास व्यक्ति से मुलाकात कर सकते हैं। आपका कोई नए काम को करने का भी पूरा होने का सपना होगा। व्यवसाय में आपको मन मुताबिक लाभ मिलने के आप पसंद होंगे। बिजनेस में आपकी योजनाएँ अच्छी रहेंगी। इसके लिए आप किसी खास व्यक्ति से मुलाकात कर सकते हैं। आपका कोई नए काम को करने का पूरा सपना होगा। व्यवसाय में तरक्की रहेगी। जनवरी के महीने मिलजुल कर रहने वाला है। कन्या के जो राशि के जो जातक हैं, जनवरी का महीना उनके लिए बहुत ही लाभदायक और माह के महीने में बहुत ही अच्छी करियर की शुरुआत होने वाली है। फैसलों में आप अंजमश भी रह सकते हैं, लेकिन फिर भी ये बादल छट जाएंगे और आपका करियर बहुत ही अच्छा बनेगा। जो भी कार्य में अड़चन आ रही थी वो एकदम दूर हो जाएगी। और धनी धनु राशि के लोग अक्सर एक दूसरे के प्रति विषमताएं पाते हैं। कन्या और धनु व्यक्तियों के व्यापारिक दृष्टि से मोहित हो जाते हैं। आपके स्टिक और सतर्क दृष्टिकोण से वे निराश हो जाते हैं। आमतौर से एक दूसरे के सनक का सामना नहीं कर सकते। राशि के इष्ट माँ काली हैं। इस राशि के जातकों को माँ काली की पूजा रात्रि में करनी चाहिए। इससे सभी कष्टों से छुटकारा मिल सकता है। के जातकों को अपने हाथों में हरे रंग का धागा बांधना चाहिए। धनु राशि के मीन और राशि जातकों को पीले रंग का धागा बांधना चाहिए। रेशम का धागा कच्चा बांधने से मकर और कुंभ राशि के जातकों को अपने हाथों में नीला रंग का धागा बांधना चाहिए। शुभ एवं फल व्यापक होता है। अधिक तकलीफ के समय इस राशि के लोग मूंगा या इंद्र नील रतन भी पहन सकते हैं या चंदन की जड़ी को भी अपने पास रख सकते हैं। कन्या राशि वालों के लिए संगम शब जमामड़ी या पुखराज भी धारण करना शुभ बताया गया है। तो आप पुखराज की रिंग भी गुरु की उंगली में धारण कर सकते हैं। कन्या राशि के ग्रह बुध है, इसलिए कन्या राशि के लोगों का भाग्यशाली हरा रंग माना जाता है। बुध के लिए हरे रंग के कपड़े पहनना आपके लिए शुभ होगा। तुला राशि के लिए स्वामी शुक्र होते हैं। आज पार्टनरशिप भी संबंधित आपको प्रपोजल आ सकता है और नौकरी में भी प्रोजेक्ट में सफलता मिलेगी। लव वैवाहिक संबंधों में भी मधुरता रहेगी और पारिवारिक माहौल सुखमय और समाज में पूर्ण होगा। तो आज।